जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता के साथ डाकनी की शक्ति प्राप्त करने के लिए इस मंत्र का जाप अपनी पूजा में ग्यारह दिन तक करें। पाँच दिन में माता आपको दिखने लगेगी, ये मेरी गारंटी है। माँ काली के साथ साथ आपको डाकनी भी दिखने लगेगी। जैसे कि आप सभी भक्तों को बताएँ, जैसे ही हम माँ काली की पूजा पाठ करते हैं, माँ तो देवी है, उसी के साथ साथ डाकनी जो है वो माता की सेवा में विराजमान रहती हैं। और ये डाकनी एक ऐसी शक्तियाँ होती है जो मरघट में विराजमान होती है। और ये शक्तियाँ अगर हम अपने घर में सिद्ध कर लें या इनको, इनका पूजन करें या इनको भोग प्रसाद दें माँ अपनी काली के साथ साथ या फिर अपने देवी देवता के साथ साथ, तो ये हर एक देवी देवता के साथ विराजमान रहती हैं। तो अगर हम इनको कुछ भी भोग वोग दें अपनी तरफ से, तो ये हमारा जो कार्य है ना, जैसे मान लो हमारा कार्य सात दिन में होगा या दस दिन में या एक महीने में, तो वो कार्य आपका दो दिन में करके देती है जो डाकनी शक्ति होती है। समझ रहे हैं आप? माता काली इनसे आपके कार्य कराती हैं, क्योंकि माँ के पास जो है समय कम होता है। हर एक भक्त माता को बुलाते हैं, जहाँ पे भक्तावल होती है वहाँ भी माता को बुलाया जाता है, तो माता जाती रहती है सभी के पास। इस करके माता की जो सेवा में विराजमान रहते हैं, माता उनको आज्ञा देती है कि आप वहाँ जाइए और उसका कार्य करके आइए। जब ये डाकनी शक्तियाँ, योगनी शक्तियाँ हमारे सबके कार्य करती हैं माँ काली के कहने से। तो देखिए, अगर आप काली माता के भक्त हैं और माँ काली की पूजा पाठ करते हैं तो आपको माता डाकनी का भी भोग प्रसाद माता के साथ ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि ये भी शक्तियाँ ऐसी हैं जो हमारे कार्य जल्दी करती हैं। चाहे हम इनसे कैसा भी कार्य करा लें, अच्छा कार्य या बुरा कार्य, ये हमारा कार्य दौड़ के करती है, मतलब फास्ट करती है। तो इसीलिए आप लोगों को एक मंत्र देने जा रही हूँ इस वीडियो के माध्यम से। अगर आप माता डाकनी को या माँ काली के साथ साथ भोग प्रसाद भी ना लगाएं तो सिंपल तरीके से माता का ये मंत्र आप इस्तेमाल करें, जो मैं बताऊंगी आपको इस वीडियो के माध्यम से। अगर आप इस मंत्र का इस्तेमाल करेंगे, ग्यारह दिन में ही आप लोगों को माता दिखने लगेगी काली, ठीक है। और काली के साथ साथ आपको डाकनी माता भी दिखने लगेगी। जब आपको समझ लो माता दिखने लगे तो ग्यारहवें दिन से माता काली और डाकनी दोनों आप लोगों के कार्य करने लग जाएंगी। चाहे अब आप उनसे कैसा भी कार्य कराओ, अच्छा हो बुरा हो कैसा भी हो, जैसा कार्य आप कराओगे माँ काली से या डाकनी से, तो वैसा ही कार्य आपका दो दिन में होए करेगा, जब आप माता काली के इस महामंत्र का जाप करना शुरू करेंगे। तो मंत्र दोनों ही शक्ति का है, जैसे डाकनी का और माता काली का।
यदि हम इन मंत्रों का जाप अपनी पूजा पाठ के समय करें तो इनसे हमें और भी फ़ायदा मिलता है। जो इनकी शक्तियाँ होती है मंत्रों की, उसकी शक्ति की ऊर्जा जो होती है, जब हम मंत्र जाप करते हैं तो वो डायरेक्ट हमारे आसपास आती है, समझ रहे हैं, हमारे शरीर में विराजमान होती है। तो काली माता के जितने भी भक्त हैं वो इस मंत्र का जाप जरूर करें अपनी पूजा में, ग्यारह दिन तक करें। आपको करना कंटिन्यू ग्यारह दिन तक है, क्योंकि ग्यारह दिन में पहले पहले आपको माता काली का और डाकनी का चमत्कार दिखने लगेगा। तो आपको जब चमत्कार दिखेगा, आपके कार्य होंगे, तो आप आगे भी कर सकते हैं। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment जरूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। ग्यारह दिन की आप लोगों की ये साधना होने वाली है मंत्र की, ठीक है। तो मंत्र पहले आप सामने स्क्रीन पे देख लो, फिर उसके बाद आपको बताती हूँ किस तरह से इसका आपको इस्तेमाल करना होता है। नमो चंडी सुखार धरती चढ़ाया कुण कुण वीर हनुमत वीर चंडिया गोड़ा चढ़ी जांग बड़ी कट्टी चट्टी पेट चढ़ी पासली चढ़ी हिया यदि छाती चढ़ी मुख चढ़ी जिहाया चढ़ी कान चढ़ी आँख चढ़ी लल्लट चढ़ी शीश चढ़ी कपाल चढ़ी चोटी चढ़ी नरसिंह हनुमत चले वीर संद्रवीर, ठीक है। ये प्यारा सा मंत्र है जो सामने आपको स्क्रीन पे दिख रहा है और इसी मंत्र के ज़रिए से आप माता काली को देख सकते हैं और माता काली के साथ साथ डाकनी शक्ति को भी देख सकते हैं। अगर आपको डाकनी शक्ति के बारे में नॉलेज होगी तो आपको ज़रूरी पता होगा कि डाकनी जो शक्ति होती है वो कितनी पावरफुल होती है और कितनी जल्दी हमारे कार्य करने लगती है, और वो भी किसके कहने से, माँ काली के कहने से। तो मंत्र तो मैंने आपको सामने स्क्रीन पे दिखा दिया है, आप इसको जल्दी से नोट कर लो और इसका इस्तेमाल आपको करना है अपनी पूजा पाठ के समय, ठीक है। जैसे मान लो आप सुबह पूजा करते हो तो आप इस मंत्र को सात बार कम से कम बोलेंगे, ठीक है। शाम को पूजा करेंगे तब आप सात बार इस मंत्र को बोलेंगे। ग्यारह दिन तक लगातार पूजा में आपको इस मंत्र को जपना है। पाँच दिन में माता आप लोगों को दिखने लगेगी डाकनी शक्ति के साथ। जैसे ही समझ लो माता दिखने लगे आपको स्वयं अपने रूप में, तो आपको क्या करना है, उसके दूसरे दिन माता को अपना कार्य बताना है, डाकनी माता को और काली माता को, ठीक है। तो माता काली जो है वो डाकनी को आज्ञा देगी और आपका कार्य दो दिन के अंदर वो माता करके आएगी। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें।